Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज मैं electrotherapy के बारे में बता रही हूँ। दोस्तों, इसके पहले मैं रिहेबिलिटेशन यानी पुनर्वास एंड हाइड्रोथेरेपी, जल चिकित्सा क्या है, फर्स्ट एड यानी प्राथमिक उपचार क्या है, वैक्स थेरेपी, पैराफिन थेरेपी, मोम चिकित्सा क्या है, इसके बारे में बता चुकी हूँ। आप चैनल के शारीरिक चिकित्सा वाले प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं उन सभी वीडियो को। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं आज के टॉपिक electrotherapy के बारे में। दोस्तों, electrotherapy क्या है? यह विद्युत की मदद से दी जाने वाली चिकित्सा है। जैसा कि दोस्तों आज के वैज्ञानिक युग में आपको पता होगा कि बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस ऐसे आ गए हैं जो आपको घर बैठे सभी सुविधाएं उपलब्ध करा सकती हैं इन सभी मशीनों के माध्यम से। तो electrotherapy में होता क्या है कि यह इसमें विद्युत की मदद से चिकित्सा दिया जाता है। और इसमें क्या किया जाता है दोस्तों कि जहाँ पे चोट लगा है या जहाँ पे उपचार करना है तो इसके द्वारा शरीर के उपचार वाले भागों में उष्मा उत्पन्न किया जाता है और इन अंगों में उष्मा उत्पन्न करके पेशियों की गहराई तक इसका प्रभाव डाला जाता है। और इसका प्रयोग दोस्तों तीक्ष्ण यानी एक्यूट चोटें जो तुरंत की लगी हुई चोटें होती हैं वह पुरानी यानी क्रोनिक चोटें में इसका प्रयोग किया जाता है। एक्यूट चोटें यानी कि जो तीक्ष्ण होती है, तुरंत लगी हुई चोटों को तीक्ष्ण चोटें कहा जाता है, एक्यूट चोटें कहा जाता है। एंड पुरानी चोटों को क्रोनिक चोटों में बोला जाता है। तो यानी कि एक्यूट यानी नई चोट और पुरानी यानी क्रोनिक चोटों में इसका प्रयोग होता है electrotherapy का। electrotherapy दोस्तों करते वक्त, electrotherapy का प्रयोग करते वक्त बहुत सी बातों का ध्यान रखना पड़ता है। इसमें कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना पड़ता है? सबसे पहले हम देखेंगे कि चोट का प्रकार कैसा है, चोट की प्रकृति कैसा है, चोट किस जगह पर लगा है, चोट का सूचक चिन्ह क्या है, उसका उपचार अवधि कितना समय में हो पाएगा, उपचार की आवृत्ति कितनी है, अनुकूलन यानी वार्म अप कितना है, बचाव के तरीके कौन-कौन से हैं और मरीजों, मरीज को सावधानियां बताना कि कौन-कौन सी सावधानी बरतना चाहिए। एंड दोस्तों, इससे electrotherapy की दोष क्या है, इससे हानि क्या हो सकती है? दोस्तों, यदि चिकित्सक या ऑपरेटर, चिकित्सक या ऑपरेटर ट्रेंड नहीं है तो निम्न दोष इसमें उत्पन्न हो सकते हैं। इसके लिए दोस्तों जो भी इसका चिकित्सा कर रहा है उसको ट्रेंड होना, प्रशिक्षित होना जरूरी है। अगर वो प्रशिक्षित नहीं है व्यक्ति जो उसकी चिकित्सा कर रहा है तो बहुत सारी हानि उठाना पड़ सकता है। इससे दोष उत्पन्न होता है कि इसमें जल सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिक करंट का झटका लग सकता है, सिर दर्द, कब्ज, चक्कर आना, आंखों की चोट, घबराहट आदि दोष उत्पन्न होता है। इसलिए एक प्रशिक्षित चिकित्सक या प्रशिक्षित व्यक्ति ही इस electrotherapy को करने में सफल होता है। तो ध्यान ये रखना है कि electrotherapy के लिए जो भी चिकित्सा करेगा उसको प्रशिक्षित होना आवश्यक है। दोस्तों electrotherapy की कौन कौन सी विधियां होती हैं? तो electrotherapy के अंतर्गत Diathermy यानी दूसरा है Diapulse therapy, तीसरा है पराध्वनि थेरेपी यानी कि Ultrasound therapy, चौथा है इंफ्रारेड तरंग थेरेपी यानी कि इंफ्रा इंफ्रारेड रेंज थेरेपी, पांचवा है पराबैंगनी किरणें यानी कि अल्ट्रावायलेट रेंज थेरेपी, छठवां है विद्युतीय मांसपेशी उत्तेजना यानी इलेक्ट्रिकल मस्कुलर स्टिमुलेटर थेरेपी। ये सभी दोस्तों आते हैं electrotherapy के अंतर्गत। दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में जितने भी electrotherapy की विधियां हैं, diathermy, diapulse therapy, ultrasound, infrared range, ultraviolet range, इन सभी के बारे में एक एक करके डिटेल में बताऊंगी। तो दोस्तों ये electrotherapy के बारे में एक छोटा सा परिचय था। नेक्स्ट वीडियो में Diathermy के बारे में पूरे डिटेल में बताऊंगी। एंड दोस्तों उसके नेक्स्ट वीडियो में जितने भी विधियां हैं electrotherapy के, उन सब टॉपिक्स को पूरा करने के बाद डोपिंग के बारे में पूरे डिटेल में बताऊंगी। जो डोपिंग आपको समझ में नहीं आता होगा वो सब आसानी से समझ में आ जाएगा। बस दोस्तों मेरे चैनल पे आप लगातार बने रहिए, आपको एक एक करके सभी वीडियो एकदम TGTPGTLTKVSNVS के सिलेबस के अकॉर्डिंग सभी टॉपिक्स मिलेंगे। तो दोस्तों बने रहिए मेरे चैनल पे बेहतर तैयारी के लिए। एंड दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक भी शेयर कीजिए, जिससे आपके माध्यम से उन तक भी ये वीडियो पहुंच सके। तो दोस्तों यदि आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।